काफी दिनों से लग रहे कयासों के बाद आखिरकार harak singh rawat कांग्रेस पार्टी में फिर से शामिल हो गए। उनके साथ ही उनकी बहू अनुकृति गुसाई ने भी कांग्रेस का दामन थाम लिया। और दिल्ली में कांग्रेस वॉर रूम में खुद harish rawat ने कांग्रेस का अंग वस्त्र पहनाकर harak singh rawat का पार्टी में स्वागत किया। कांग्रेस में शामिल होने के बाद उन्होंने कहा कि पार्टी जो भी जिम्मेदारी तय करेगी वो उसे बिना शर्त निभाएंगे।
मैंने कोई टिकट की बात आ, कोई शर्त नहीं रखी है।
वहीं harish rawat के बेटे वीरेंद्र रावत ने भी उम्मीद जताई कि harak singh rawat के कांग्रेस में आने से पार्टी को मजबूती मिलेगी।
आशा करता हूं कि वो पार्टी को, कांग्रेस पार्टी को मजबूत करने का काम करेंगे।
इससे पहले harak singh rawat अपनी बहू अनुकृति गुसाई को लेकर कांग्रेस वॉर रूम पहुंचे, जिन्होंने उनके साथ ही कांग्रेस की सदस्यता ली। और भले ही harak singh rawat ने बिना शर्त कांग्रेस में वापसी की बात कही, लेकिन न्यूज़ 18 को सूत्रों से मिल रही जानकारी के मुताबिक कांग्रेस ने वापसी के लिए उनके सामने विधानसभा चुनाव नहीं लड़ने की शर्त रखी थी और उनकी जगह उनकी बहू अनुकृति गोसाई को लैंसडाउन से टिकट की पेशकश की गई, जबकि harak singh rawat को उत्तराखंड में कांग्रेस की ओर से प्रचार करने की जिम्मेदारी दी जा सकती है। सौ बात की एक बात यह कि harak singh rawat को पिछले हफ्ते BJP ने बाहर का रास्ता दिखाया था, जिसके बाद से ही उनके कांग्रेस में शामिल होने के कयास लगाए जा रहे थे।